Hello student, welcome on our YouTube channel Classroom Study. Student, Delhi University का इम्पोर्टेंट नोटिस है जो कि आपका रिलेटेड है UG Admission से। ओके, आपको पता है सभी कोर्सेज़ के एडमिशन चल रहे हैं अभी, लेकिन ये जो नोटिस है स्पेशली आपका UG Admission से रिलेटेड, मीन्स जो भी अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं जैसे बीए, बीकॉम, बैचलर्स में, उन सभी के लिए है। तो इसमें क्या है नोटिस में, ये आपका रिगार्डिंग है correction. ओके, मीन्स रजिस्ट्रेशन के टाइम अगर आपकी कोई भी मिस्टेक हो गई थी रजिस्ट्रेशन फॉर्म में फिलअप करते टाइम, तो उसको आप अब करेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि क्या प्रोसेस है, किस कैसे कर पाएंगे आप करेक्शन अपने फॉर्म में, और लास्ट डेट क्या है, कब तक आप कर सकते हैं। लाइक जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था तब बहुत से स्टूडेंट का रिज़ल्ट भी नहीं आया था आपका ट्वेल्थ क्लास का, तो अब आपका रिज़ल्ट आ गया है तो आप उसको भी अपलोड कर पाएंगे। ओके, correction window के थ्रू आप अपना रिज़ल्ट अपलोड कर दें। ओके, तो चलिए देखते हैं नोटिस एंड प्रोसेस क्या है, लास्ट डेट क्या है। स्टूडेंट, उससे पहले आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सभी अपडेट्स मिलती रहें, और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको सही इन्फॉर्मेशन मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्टूडेंट, ये देखिए नोटिस है आपका admission branch university of Delhi, किस लिए है ये स्पेसिफाई किया है यहाँ पर। देखिए, editing the registration form for UG admission. Okay, specially बताया है किस लिए, यूजी के एडमिशन के लिए। तो क्या बताया कब से कब तक कर सकते हैं आप UG Admission वाले, ट्वेल्व सितंबर से लेके फाइव ऑफ अक्टूबर तक आप एडिट कर सकते हैं अपने फॉर्म में। ओके, क्या प्रोसेस है देखिए, स्टेप वन में जैसे बताया है, सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी की साइट पर जाना है, जो कि आपका एडमिशन पोर्टल दिखेगा आपको यूजी के लिए, उस पर जाना है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पर देख लीजिए, ये देखिए यहाँ पर जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको ऑप्शन मिलेगा एंटर करने के लिए। लॉगिन कैसे करना है आपको, रजिस्टर ईमेल आईडी और यहाँ पर अपना पासवर्ड आईडी जो आपने डाली थी और पासवर्ड जो क्रिएट करा था उसको डाल के कर सकते हैं। और अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ पर फॉरगेट का ऑप्शन भी आता है, ये देखिए इस फॉरगेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी है उस पर एक कोड आएगा, उस कोड को एंटर करके आप दोबारा से अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले अगर आपको लॉगिन करना है उससे पहले अपना पासवर्ड याद कर ले, नहीं है तो आप उसको भी सर्च कर सकते हैं। तो ये देखिए सेकंड स्टेप में बताया है, अगर आप फॉरवर्ड हो गया है आपका पासवर्ड भूल गए हैं तो उसको दोबारा से क्रिएट कर सकते हैं। Third step, after you enter your dashboard with your registered email ID, you shall see a message on the right hand side for the update details. In case you wish to update your form, press yes. Okay, तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, इस लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद वैसे ही आपके पास एक ऑप्शन आएगा कि आप अपडेट करना चाहते हैं क्या, तो आप अगर करना चाहते हैं तो येस करेंगे, नहीं करना चाहते तो फिर लॉग आउट कर लेंगे। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर, ये देखिए जैसे ही आपने लॉगिन किया ये आपको दिख रहा होगा, जूम कर देती हूँ, ये देखिए लिखा है do you want to make correction.
Do you want to make correction modification in your application form? Only selected fields can be modified and edited and modified. This is one time facility. Select yes button if wish to proceed. Okay student, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस इतने पैराग्राफ में। क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि आप हर एक चीज़ को चेंज नहीं कर सकते, कुछ लिमिटेड क्राइटेरियाज हैं उनको ही चेंज कर सकते हैं। और सेकंड क्या इंपॉर्टेंट है कि सिर्फ वन टाइम फैसिलिटी है, सिर्फ आप एक बार ही चेंज कर पाएंगे, दोबारा ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। ओके, तो सोच समझ कर इसको सबमिट करें। इस पर येस पे क्लिक करना है। येस पे क्लिक करने के बाद आपको एडिट का ऑप्शन मिलेगा। ओके ओके देन है आपका नेक्स्ट स्टेप, ये फोर्थ है। जैसे ही आप व्यू पे क्लिक करेंगे येस करने के बाद नेक्स्ट ये आएगा आपका फोर्थ स्टेप में क्या है, a popup window will come up inform about the field that can not be edited. Okay, वो बताएगी विंडो, ये जो विंडो आई है ये आपको शो करेगी कि क्या क्या आप एडिट कर सकते हैं और क्या क्या नहीं कर सकते। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ जूम करके। यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा है, कैंडिडेट्स कैन मॉडिफाई, यहाँ पर रीड करेंगे, candidates can modify only certain specific fields by selecting this option. This option is only one time facility. Okay, सिर्फ एक बार आपको चांस दिया गया है, दोबारा नहीं देंगे, तो आप मिस्टेक ना करें। Candidate may be required to upload document specified to change done in the application. Means अगर आप, आपका रिजल्ट आ गया है जो कि पहले नहीं आया था तो उसकी मार्कशीट भी आप अपलोड कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए स्पेसिफाई किया है क्या क्या आप एडिटेड या मॉडिफाई नहीं कर सकते, क्या क्या नहीं कर सकते, जेंडर, कैटेगरी, पर्सनल सेक्शन में जो कि होता है आपका entrance section and related uploads, okay, course, sports section, ECA section, ये चीज़ों को आप अपलोड सॉरी एडिटेड नहीं कर सकते हैं। Okay, if candidate fails to submit his or edited modify application form on the online admission portal before the last date of edited, his her initial detail will be used for the admission process. क्या बोला है कि अगर आप एडिट करने के बाद अपना फॉर्म सबमिट नहीं कर पा रहे हैं तो आपने जो पहले गलत इन्फॉर्मेशन या सही दी थी जो भी थी उसको ही कंसिडर करेगी यूनिवर्सिटी और उसके बेसिस पर ही आपको एडमिशन दिया जाएगा। इसलिए सोच समझ कर फॉर्म को सबमिट करें। ऑलराइट, देन है आपका ओके स्टूडेंट, और लास्ट डेट बोला है इन्होंने, लास्ट डेट से पहले, लास्ट डेट क्या है आपका फिफ्थ ऑफ अक्टूबर, जो कि हमने सबसे पहले डिस्कस किया था। देन फिफ्थ ऑप्शन है click on process to continue editing, ये पढ़ लिया आपने। ओके, कंडीशन क्या क्या कर सकते क्या नहीं। उसके बाद आपको ये जो प्रोसेस का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। ओके, इस पर क्लिक करने के बाद आपको फिर नेक्स्ट ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है सिक्स में देखिए, You can edit your personal detail after the editing. Click on the next or at the bottom of the page to move to the upload section. ये देखिए यहाँ पर दिखा देती हूँ मैं आपको जूम करके क्या क्या कर सकते हैं आप। ये है सिलेक्ट फाइल, डिलीट फाइल, क्या करना है आपको चेंज। अगर आपने ओल्ड फाइल पहले से की है वो गलत हो गई थी तो उसको डिलीट कर देंगे और सिलेक्ट फाइल करके न्यू अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर है क्या क्या कर सकते हैं पर्सनल डिटेल में, फ़ोटो, ओके, फोटोग्राफ अगर आपने पहले नहीं कर पाए थे या गलत कर दी थी, चेंज करना चाहते तो वो भी कर सकते हैं।
साइन, ओके, सिग्नेचर कर सकते हैं। एंड टेंथ क्लास का आपका certificate, okay, as a birth date of birth के प्रूफ में, और आपको जो है ट्वेल्थ का रिजल्ट की मार्कशीट करना है, जो कि अगर आप तक नहीं आया था अभी तक, अब आ गया है तो। एंड अगर आप किसी ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपने अभी तक सर्टिफिकेट नहीं बनवाया था, अब बन गया है तो उसकी कॉपी भी अपलोड कर सकते हैं। स्टूडेंट ये साइज़ का ध्यान ज़रूर रखें, सब में अलग अलग साइज़ है देखिए। ओके, तो इन साइज़ के अकॉर्डिंग आप अपलोड कर पाएंगे। देन है scholarship Jammu and Kashmir student के लिए है, वार्ड कोटा। ओके, ये सारे डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं अब। देन नेक्स्ट है आपका step eight, after uploading all the update certificate press next. Applicant will be asked to confirm this submission और री वेरिफिकेशन अगेन। ओके, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पोर्टल आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पर ये पेज आ जाएगा जो कि आपसे कंफर्मेशन मांगेगा। क्या लिखा है, please ensure that the data is correct. If there are any anomalies click on the re verification button and re verify your detail. Means कि आप इंश्योर कर लें कि आपने जो दोबारा से री एडिट किया है वो सही है या नहीं। अगर आपको लगता है अभी भी कुछ गलत है तो आप री वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके, री वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है नहीं सब कुछ सही है तो आप कंटिन्यू पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। ओके, और क्योंकि ये वन टाइम है इसलिए आपको सोच समझ कर ही सबमिट करना है फॉर्म, दोबारा चांस नहीं मिलेगा, तो इसलिए इस बार गलती ना करें। In order to continue press continue. The applicant will have to agree to the declaration and submit the form. Okay, अगर आपका सब कुछ सही है तो ऑफकोर्स आपको ये, इसको राइट क्लिक करना है, I have read the instruction, उसके बाद कंटिन्यू पे प्रेस करना है और आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा एडिट होने के बाद। ये देखिए इसके बाद आपका अंडर अप्लाइड स्पोर्ट कैटेगरी, ये स्पोर्ट कैटेगरी स्टूडेंट जो हैं उनके लिए है, कुछ उनको डिटेल्स देनी है, यहाँ पर अपलोड करने हैं डॉक्यूमेंट। उसके बाद डिक्लेरेशन बाय एप्लीकेंट, डिक्लेरेशन देना है यहाँ पर और यहाँ पर एग्री करना है। फाइनली देन आप सबमिट कर देंगे। ये देखिए सबमिट का ऑप्शन भी है यहाँ पर, ये देखिए सबमिट कर देंगे यहाँ से। नेक्स्ट है आपका कुछ इंपॉर्टेंट नोट। ओके, कुछ हाईलाइट किए हैं पॉइंट क्या जो कि आपको याद रखने हैं। फर्स्ट क्या है, this edit option is only one time facility, दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा आपको, एक बार दे दिया यूनिवर्सिटी ने। अब once an applicant submit the form और after the edit window is close, no more editing will be allowed. Applicant must ensure that they have all the update certificate with them before they start editing. Okay, आप एडिटिंग करने से पहले अपने जो भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं उनको अपने पास रखें, उनकी स्कैन कॉपी ले लें, उसके बाद ही लॉगिन करें, क्योंकि दोबारा नहीं आप कर पाएंगे इसलिए। थर्डली है आपका following fields can not be modify, और ये भी याद रखें कि आप इन चीज़ों को मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे। क्या क्या नहीं मॉडिफाई कर पाएंगे, यहाँ पर देखिए रजिस्टर्ड Email ID, mobile number, gender, category जो भी आपने डाली थी OBC, general and all. And thirdly entrance. Okay, entrance आपका जो भी है कैसे है, ये मतलब मेरिट बेसिस पे एंट्रेंस के थ्रू है, ईसीए है, स्पोर्ट्स सेक्शन है, क्या है उसको भी नहीं चेंज कर पाएंगे आप। एंड फोर्थ आपका जो है applicant will be allowed to update the academic section. Okay, सिर्फ आप एकेडमिक सेक्शन को ही अपडेट कर पाएंगे और कुछ नहीं कर पाएंगे। ओके, सो ये है नोटिफिकेशन आपका regarding the editing in the UG admission, जो कि आपका टाइमिंग देख लो एक बार फिर से, ट्वेल्थ सितंबर से लेके फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक आप कर सकते हैं एडिट। ओके स्टूडेंट, तो जो भी आपके फ्रेंड्स हैं या आप खुद हैं तो आप एडिट कर सकते हैं और ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिनको भी एडमिशन लेना है। और अगर उनका कोई भी मिस्टेक हो गया था फॉर्म के में तो उनको बता दें कि वो कर सकते हैं उसको करेक्ट। आई होप कि ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट है वो तो सभी को अपलोड करना होगा, तो सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा।